2023 के Prelims में अभी एक साल से ज़्यादा है और आप में से जिन लोगों ने तैयारी शुरू करी है और जो एकदम फ्रेश एस्पिरेंट्स हैं, जिनको UPSC के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है, उनके बेनिफिट के लिए अगले 13 से 14 महीने का क्या रोड मैप रहना चाहिए, किस तरीके से तैयारी करनी है, क्या करना है और मोर इंपॉर्टेंटली क्या नहीं करना है, वो सारी बातें इस पर्टिकुलर वीडियो में करेंगे। डिटेल में प्रिपरेशन के हर एक एस्पेक्ट के ऊपर यहां पे बात करूंगा, तो आराम से बैठ के पूरा वीडियो देखिए और साथ के साथ पेन और कॉपी लेके बैठिए, जहां पे आप अपनी strategy और अपना जो पूरा प्लान है पूरे अगले साल का वो साथ साथ बनाते रहेंगे, सो that आपको हर रोज अपनी strategy बनाने में टाइम वेस्ट ना करना पड़े। Unacademy Subscribe करने के लिए user referral code Mudit Gupta ten percent discount के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक दिया, do join that. वहां पे सारे के सारे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे फ्री में। पूरा का पूरा CSAT और पूरी की पूरी इकोनॉमी एकदम Unacademy वाली क्वालिटी में ही कवर करवा रहा हूं अपने यूट्यूब चैनल पे, प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेंगे, do join that. Unacademy का all India prelims mock test है 24 अप्रैल को, जो कि ओल्ड राजेंद्र नगर और मुखर्जी नगर में होगा। जो सेंटर की लोकेशन है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। हमने Unacademy पे 11,000 से ज्यादा क्वेश्चंस की 10 बुकलेट लॉन्च करी हैं, जिसे Prelims प्रैक्टिस बुकलेट बोला जाता है। Unacademy के एक्सपर्ट्स ने स्पेशली इन बुक्स को क्यूरेट करा है आपके बेनिफिट के लिए। इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में ये किताबें अवेलेबल होंगी। तो ये 20 अप्रैल को लॉन्च हो चुकी हैं, तो आपको इनके लिए Subscribe करना है। ऑल्सो CSE Assure offer की अगर आप 2 साल या उससे ज़्यादा का Subscription लेते हैं, इनकेस आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता, तो Unacademy की साइड से आपको एक साल का एक्सटेंशन मिलेगा। नए बैचेस शुरू हो रहे हैं 27 अप्रैल से, इंग्लिश, हिंदी और बायलिंगुअल में कंप्लीट सिलेबस के लिए प्री मेंस इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से। Do join Unacademy batches. Optional के बैचेस तो लॉन्च हो ही रहे हैं, साथ के साथ अपना लास्ट माइल प्रोग्राम चल रहा है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने मेंस क्लियर किया है, राइट। सबसे पहले बात करते हैं कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं। यहां पे मैं बात करूंगा आपके Optional सब्जेक्ट की, जो कि 500 नंबर की अप्रॉक्सीमेटली वेटेज रखते हैं और अपने पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करूंगा GS की, GS के 4 पेपर्स, Prelims, Current Affairs जो कि बहुत मेजर रोल प्ले करता है सिलेक्शन में, अप्रॉक्सीमेटली 40 से 50% पेपर Current Affairs से आता है, revision, test series, mains answer writing और civil services aptitude test prelims paper 2 that is CSAT की बात करूंगा। और लास्ट में जब ये सारे के सारे पिलर्स कवर कर लूंगा, आपको डेली टाइम टेबल बताऊंगा कि किस तरीके से अगले 13 से 14 महीने तक आपको एक फिक्स टाइम टेबल फॉलो करना है, सो that आप इन सारे पिलर्स को इफेक्टिवली कवर कर पाएं। तो देखिए टोटल हमारे 7 पिलर हैं यहाँ पे, optional, GS, current affairs, revision, test series, answer writing और CSAT को मिला के 7 पिलर हैं। पहले बताऊंगा इन सातों पिलरों को हैंडल कैसे करना है और आखिरी में बताऊंगा एक डेली टाइम टेबल कि सातों पिलर्स को हम इफेक्टिवली कैसे अपने डेली टाइम टेबल में मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे एक ब्रॉड टाइमलाइन की। मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं, आज अप्रैल के आखिरी हफ्ते में मैं ये वीडियो डाल रहा हूं, मैं अज्यूम करके चल रहा हूं कि आप फर्स्ट मई से अपनी प्रिपरेशन शुरू करेंगे, फर्स्ट मई 2022 से आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करेंगे। अभी UPSC का 2023 का टाइम टेबल नहीं आया है, UPSC ने कैलेंडर नहीं निकाला है कि अगले साल 2023 में वो Prelims कब कंडक्ट करने वाले हैं, लेकिन मोर और लेस जून के फर्स्ट वीक में ही UPSC प्रेफर करता है अपना Prelims कंडक्ट करवाना। तो यहां पे पूरी की पूरी जो मैंने strategy बनाई है वो ये ध्यान में रखते हुए बनाई है कि अगले साल 2023 में मई, जून के महीने में अपना Prelims होने वाला है, तो आज से लेके अगले साल तक हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली 400 दिनों का समय है जब हम अपनी तैयारी को डिवोट कर सकते हैं। यहां पे थोड़े बहुत चेंजेस हो सकते हैं कोविड के चलते, क्योंकि हमारे को नहीं पता वेव फोर में क्या होने वाला है, we don't have much idea about it, cases बढ़ रहे हैं, देखना होगा कि आने वाले समय में क्या चेंजेस रहते हैं। बट अभी के हिसाब से आज के सर्कमस्टांसेस को देखते हुए मैं ये मान के चल रहा हूं कि जून 2023 के पहले हफ्ते में Prelims होगा और हमारे पास 400 दिनों का समय है। आपने पहली मई से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी, ये मेरा सेकंड अजम्पशन है यहाँ पे। अब आपने पहली मई से अपनी प्रिपरेशन शुरू करी, उस पर्टिकुलर पॉइंट को ध्यान में रखते हुए यहां पे हमारा पहला चेक पॉइंट बनता है कि थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2022, 30 सितंबर 2022 तक आपको अपना Optional खत्म करना है। यह है आपका टारगेट नंबर वन जो आप सबसे पहले नोट करेंगे कि अगर आप फर्स्ट मई 2022 से अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका फोकस Optional पे होना चाहिए और 30 सितंबर 2022 तक आपको अपना जो वैकल्पिक विषय है उसको खत्म करना है। इसी के साथ 31 जनवरी 2023, मतलब अगले साल का जो जनवरी है उसकी आखिरी दिन 31 तारीख तक, मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली 9 महीने आज से आप GS खत्म करने का टारगेट रखोगे। तो देखो फर्स्ट मई से लेकर थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक आपके पास पूरे के पूरे 5 महीने हैं जो कि मोर देन सफिशिएंट है Optional को कवर करने के लिए, और साथ में आपके पास 9 महीने का समय है GS को कवर करने के लिए। यहां पे हमने ये दो टारगेट सेट करने हैं अपने लिए। सबसे पहले कैसे अचीव करेंगे बताऊंगा आने वाली स्लाइड्स में, लेकिन सबसे पहले आपका एक डायरेक्शन तय होना चाहिए कि हाँ मेरे को किस डायरेक्शन में जाना है। एस्पिरेंट यूजुअली भटक जाता है, सर आज मैंने पॉलिटी कर लिया, कल मैं हिस्ट्री कर लेता हूं, परसों मैं दोनों से बोर हो गया तो मैं मॉडर्न हिस्ट्री उठा रहा हूं, इन तीनों से बोर हो गया, अब मैं चौथे दिन तो ब्रेक लूंगा, 3 दिन में लगातार 10 घंटे पढ़ लिया। इस तरीके से तैयारी नहीं चलेगी। हमारे दिमाग में जब तक एक लॉन्ग टर्म टारगेट नहीं होगा तब तक हम स्टेप बाय स्टेप प्रिपरेशन नहीं कर सकते। लॉन्ग टर्म टारगेट आपके मैंने यहाँ पे दो सेट करे हैं। एक, अपने आप को टारगेट दीजिए कि 30 सितंबर तक आपको हर हाल में Optional खत्म करना है और 31 जनवरी 2023 तक हर हाल में GS खत्म करनी है। अगर आप ये दो टारगेट पूरे कर पाते हो तो वहीं पे आपका 80 से 90% सिलेक्शन का चांस इंक्रीज हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक तो आपको Revision का काफी समय मिलेगा और Current Affairs को आप ज्यादा समय डिवोट कर पाओगे। जनवरी के बाद जब बजट, इकोनॉमिक सर्वे और Revision का कोर टाइम होता है, उस टाइम पे जब बाकी लोग सिलेबस कवर करने के लिए स्ट्रगल कर रहे होंगे, आपका सिलेबस ऑलरेडी पूरा हो चुका होगा and you will get more time to attempt test, answer writing और साथ में Revision के लिए और CSAT के लिए आपको काफी समय मिलेगा। तो अगर आपको अपनी प्रिपरेशन में एज चाहिए, दूसरे से अपर हैंड चाहिए, तो ये दोनों टारगेट आपको हर हाल में फुलफिल करने ही होंगे, राइट। पहला टारगेट। अब बात करते हैं अपने पिलर नंबर वन Optional की। Optional में सबसे पहले कुछ बातें ध्यान रखनी है कि Optional को चुनते हुए, Optional सब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए हमारे को ध्यान में क्या रखना है। अभी आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अपना Optional सब्जेक्ट, वैकल्पिक सब्जेक्ट जो है वो चुना नहीं होगा। सबसे पहले देखिए, आपको वो सब्जेक्ट चूज करना है जो आपके ग्रेजुएशन में था, आपके कॉलेज में था, आपके मास्टर्स में था। अगर ऐसा सब्जेक्ट लिस्ट में है तो मैं आपसे ये कहूंगा कि आप ऑलरेडी तीन से चार साल, पांच साल उस सब्जेक्ट में लगा चुके हैं। आपका ब्रेन उस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए पूरे तरीके से एडाप्टेड है, पूरे तरीके से आपका मानसिक संतुलन जो है बना हुआ है उस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, तो उस सब्जेक्ट को जरूर से जरूर अपने Optional में पिक करिए। इन केस आपकी बैचलर्स या मास्टर्स का सब्जेक्ट अगर अवेलेबल नहीं है लिस्ट में, उस केस में आप ऐसे सब्जेक्ट की तरफ जाइए जहां पे आपका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट बैठता है। यूजुअली पता कैसे चलेगा कि हमारे सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है या नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, पिछले बीस साल के Optional के पेपर्स उठाइए और उसमें क्वेश्चन रीड करने की कोशिश करिए। वहां पे आप ये देखिए कि कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो आप टैकल कर सकते हो कि हाँ आईआर के क्वेश्चंस टैकल करने में मजा आ रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चंस टैकल करने में मजा आ रहा है, या फिर मॉडर्न हिस्ट्री मेडिवल इंडिया के क्वेश्चंस टैकल करने में मजा आ रहा है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस देखिए और फिर सोचिए कि आप किस सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को इजीली टैकल कर पा रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर आपने अभी तक अपना वैकल्पिक विषय नहीं चुना है तो उसमें दो चीजों का ध्यान रखना है। एक कि या तो ग्रेजुएशन वाले सब्जेक्ट ले लें, दूसरा अगर ग्रेजुएशन वाला सब्जेक्ट लिस्ट में नहीं है तो हमारे को ऐसा विषय चुनना है जिसमें हमारी रुचि हो, जिसमें हमारा इंटरेस्ट हो। You don't have to go for any other subject. हमने यहां पे दो पॉइंट देखे कि Optional चुनते हुए, वैकल्पिक विषय चुनते हुए हमारे को क्या ध्यान में रखना है। अब मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो Optional चुनते हुए हमारे को ध्यान में नहीं रखना है। मैंने अभी तक बताया डूज, अब मैं बताऊंगा डोंट्स कि Optional चुनते हुए हमारे को क्या ध्यान में नहीं रखना है। सबसे पहली बात और सबसे कॉमन मिथ जो एस्पिरेंट के माइंड में आता है वो ये है कि सर कोई ऐसा सब्जेक्ट बता दो जिसका सिलेबस छोटा हो। मेरे को ये नहीं समझ आता कि छोटे सिलेबस का आप क्या करोगे। मैं आपसे ये कहता हूं कि ठीक है, मान लीजिए सपोज करिए सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट सिलेबस छोटा है, आपने सोशियोलॉजी Optional चूज कर भी लिया लेकिन आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है, तो आप क्या करोगे? बिना इंटरेस्ट के पढ़ोगे तो आपको बार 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 वो पढ़ना पड़ेगा कि यार मजा नहीं आ रहा, पढ़ते हुए नींद आ रही है, किताब खोलने का मन नहीं करता। आप उसे खींचोगे, आप उसे लंबा खींचोगे। कहने का मतलब है अगर इंटरेस्ट नहीं बनेगा तो छोटा सब्जेक्ट भी बड़ा लगेगा। वहीं दूसरी तरफ मान लीजिए आपका मैथमेटिक्स में काफी इंटरेस्ट है, फिजिक्स में काफी इंटरेस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग में काफी इंटरेस्ट है, हिस्ट्री में काफी इंटरेस्ट है, और आप उसे एकदम ऐसा मजा लेके पढ़ रहे हो, एकदम फ्लॉलेस तरीके से पढ़ रहे हो, स्मूथली पढ़ रहे हो, तो बड़े से बड़ा सब्जेक्ट भी जल्दी कवर हो जाएगा क्योंकि उसमें आपका इंटरेस्ट है। तो ये अपने दिमाग से मिथ निकाल दीजिए कि मेरे को तो छोटा सब्जेक्ट चुनना है। छोटे सब्जेक्ट जैसा कोई मिथ नहीं है, ये ऐसा कोई सब्जेक्ट नहीं है कि ये बहुत ही आसान सब्जेक्ट है। ऐसा होता तो हर कोई फिर आज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ही ले रहा होता।
इंटरेस्ट के बेसिस पे Optional चूज करना जरूरी है। दूसरा एक बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट मिथ जो आता है वो ये कि पिछले साल के टॉपर ने ये सब्जेक्ट लिया था तो मेरे को भी ये लेना है। पिछले साल के टॉपर की जर्नी अलग थी, उनका माइंडसेट अलग था, उनके टाइम पे ट्रेंड अलग था और उनका बैचलर्स बैकग्राउंड अलग था, उनका माइंडसेट और इंटरेस्ट अलग था। जरूरी नहीं है कि जो पिछले साल के टॉपर ने करा वही आप करेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि टॉपर जो है वो हिस्ट्री से है, लेकिन हो सकता है आपको हिस्ट्री पसंद ना हो। टॉपर ज्योग्राफी से हो सकता है आपसे ज्योग्राफी हैंडल ही ना हो। कहने का मतलब है पिछले साल के टॉपर ने जो करा वो उनकी strategy थी, आप अलग इंडिविजुअल हो, आपकी strategy अलग होगी। एक अलग मिथ आता है कि मेरे भैया ने, दीदी ने, कजन ने, दूर के फूफा जी ने ये बोल दिया कि ये वाला सब्जेक्ट ही लो, ये तो बेस्ट सब्जेक्ट है। और एक आजकल नया ट्रेंड चला है, Telegram चैनल्स पे क्या सर्कुलेट होता है कि सब लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ले लो क्योंकि लबासना मसूरी जाके तो हमारे को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ही पढ़नी है, तो अभी से उसकी तैयारी कर लेते हैं। अगर उसकी तैयारी अभी कर लोगे तो फिर वहां जाके क्या करोगे? मसूरी घूमने थोड़ी ना जा रहे हो, पढ़ने ही तो जा रहे हो वहां पे। तो जब सही टाइम आएगा तब पढ़ लेंगे, अभी तो हमारे को सिलेक्शन वाला सब्जेक्ट चाहिए ना। लबासना में घुसने के बाद क्या होगा वो ऑफिसर्स देखेंगे वहां पे, वो आपका काम नहीं है अभी देखना। कहने का मतलब है यहां पे सिर्फ वो सब्जेक्ट चूज करो जिसमें आपका इंटरेस्ट है, और दूसरा पैरामीटर ध्यान में रखना ही नहीं। हाँ, बैचलर्स वाला सब्जेक्ट ले लो वो चलेगा, लेकिन ये सब सिलेबस छोटा, पिछले साल का टॉपर, दूर के फूफा जी क्या बोल रहे हैं, इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता। और जैसा कि हम अपना टारगेट देख चुके हैं, पांच महीने का टारगेट सेट करो। तीस सितंबर के बाद अगर आप Optional कर रहे हो तो आप ऑलरेडी रेस में पीछे हो। तीस सितंबर से पहले पहले जो अपना Optional है उसको खत्म करने की कोशिश करो। यूजुअली लोग क्या करते हैं, प्रीलिम से पहले एक पेपर कर लिया, फिर उसके बाद ईमेल करेंगे कि सर अभी तो एक ही पेपर हुआ है, दूसरा पेपर हुआ नहीं है। Prelims और मेंस के बीच में हार्डली अस्सी से नब्बे दिन मिलते हैं, उसमें आप Optional पूरा कर नहीं सकते। कहने का मतलब है अगर आपको ये लोग पाँच सौ नंबर का पेपर होता है, दो पेपर होते हैं Optional के पाँच सौ नंबर के, अगर आपको इसमें एज चाहिए, अगर आप चाहते हो कि इसमें आपका स्कोर अच्छा है, तो इसको तीस सितंबर से पहले पहले खत्म कर लो, तभी दो हज़ार तेईस का आपका स्ट्रॉन्ग चांस बनेगा। ये था अपना pillar number one optional. Pillar number two पे आते हैं GS में। देखिए GS में मैं जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनको दो हिस्सों में डिवाइड करता हूं। यूजुअली एस्पिरेंट की एक क्वेरी आती है बहुत ज्यादा कि अगर हम अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं तो कौन से सब्जेक्ट से शुरू करनी है। GS के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं मैं उनको दो हिस्सों में डिवाइड करता हूं। एक ऐसे सब्जेक्ट जिनमें Current Affairs काफी ज्यादा होता है, जैसे कि economy, polity, environment, security, IR, science and tech. और दूसरे ऐसे सब्जेक्ट्स जो पूरे तरीके से स्टैटिक है और इनमें Current Affairs का बहुत ज्यादा रोल नहीं होता, जैसे कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, एथिक्स। एथिक्स की केस स्टडी अखबार में मिलती हैं, लेकिन again ethics more और लेस थ्योरी बेस्ड सब्जेक्ट है। मैं इस तरीके से दो हिस्सों में GS को ब्रेक करता हूं। सवाल उठता है कि सबसे पहले GS में हमारे को कौन सा सब्जेक्ट उठाना चाहिए। मेरे हिसाब से आपको पहले करंट बेस्ड सब्जेक्ट्स करने चाहिए, और उसके बाद स्टैटिक बेस्ड सब्जेक्ट पे आना चाहिए। उसका रीजन ये है कि अगर आप current based subjects polity, environment, ecology, economy पहले कर रहे हो तो इससे क्या होगा, आपको अखबार पढ़ने में आसानी हो जाएगी। देखिए, अखबार का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है आपकी तैयारी में। अगर आप अखबार ठीक से नहीं पढ़ रहे तो तैयारी आपकी अधूरी है। अखबार समझने के लिए सब्जेक्ट आना भी जरूरी है। इसलिए जब भी आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करो, सबसे पहले पॉलिटी इकोनॉमी से शुरू करो। सब्जेक्ट तो देखो सारे ही करने हैं, मैं ये कहीं से कहीं तक नहीं बोल रहा हूं कि आप हिस्ट्री ज्योग्राफी छोड़ दो, एथिक्स छोड़ दो। मैं सिर्फ एक स्मार्ट अप्रोच बता रहा हूं, क्योंकि हमारे को अखबार और Current Affairs भी हैंडल करने हैं। तो मैं सिर्फ ये स्मार्ट अप्रोच बता रहा हूं कि पहले सब्जेक्ट तो सारे ही करने हैं, तो पहले वो कर लो जिससे आपको एक चेन रिएक्शन मिले, एक चेन बेनिफिट मिले। मतलब कि एक ऐसा सब्जेक्ट पढ़ो जिसको पढ़ के आपको डबल बेनिफिट मिले। डबल बेनिफिट मतलब हिस्ट्री ज्योग्राफी अगर पढ़ लेते हो तो अखबार पढ़ने में कोई खास हेल्प नहीं होगी, लेकिन अगर economy, IR, security, economy, environment, ecology, polity पहले कर रहे हो तो अखबार पढ़ने में काफी मदद होगी, क्योंकि 90% अखबार इन्हीं सब्जेक्ट से आता है। तो अगर आप चाहते हो कि आपके Current Affairs स्ट्रांग हो तो पहले polity, economy, environment, ecology, security ऐसे सब्जेक्ट्स पूरे कर लो, जिससे कि आपके क्वेश्चंस तो होंगे ही होंगे एग्जाम में, लेकिन आपको अखबार पढ़ने में भी काफी ज्यादा मदद होगी। तो GS को दो सब पार्ट्स में डिवाइड करो और जो करंट बेस्ड सब्जेक्ट्स हैं पहले उनको कवर कर लो, राइट। इसी के साथ यूजुअली मैं जो एक बहुत ज्यादा अप्रोच सुनता हूं एस्पिरेंट से वो ये कि हमने प्री बेस्ड तैयारी तो कर ली है, अभी अभी मेंस बेस्ड तैयारी हम कल से शुरू करेंगे। मेरे को ये नहीं समझ आता कि ये प्री और मेंस की अलग अलग तैयारी कैसे होती है। मतलब कोई ऐसी किताब आती है क्या मार्केट में जो कह रही है कि 1857 का ये वाला हिस्सा जो है ये प्री का है और 1857 का ये वाला हिस्सा मेंस का है? कोई ऐसी किताब आती है क्या कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट Prelims के लिए अलग है और मेंस के लिए अलग है? दांडी मार्च जो है वो मध्य प्रदेश से शुरू हुआ था Prelims के लिए और गुजरात से शुरू हुआ था मेंस के लिए। ऐसा नहीं होता। कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो आपको उसे कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पढ़ना है। कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मतलब प्री, मेंस, इंटरव्यू तीनों को ध्यान में रखते हुए आपको हर एक टॉपिक कवर करना है। अलग अलग तैयारी नहीं होती कि आज मैंने यूनिट टेस्ट की तैयारी कर ली, कल मैं हाफ ईयरली की तैयारी करूंगा, परसों प्री बोर्ड की तैयारी करूंगा, उसके बाद बोर्ड की तैयारी करूंगा। ये स्कूल एग्जाम नहीं है, तो ये स्कूल की अप्रोच स्कूल तक ही रहने दो। UPSC की तैयारी ऐसा नहीं होती। यहां पे आपको कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच फॉलो करनी पड़ेगी कि अगर मैंने फंडामेंटल राइट उठा लिया तो अब चाहे फंडामेंटल राइट मेरे से प्री में पूछे, मेंस में पूछे, एसए में पूछे, Optional में पूछे या मेरे से इंटरव्यू में पूछे, मेरे को फंडामेंटल राइट का एक एक पॉइंट पता होना चाहिए। इस अप्रोच के साथ अगर पढ़ोगे तो ज्यादा आगे तक जाओगे और ज्यादा अच्छी प्रिपरेशन कर पाओगे। तो अपने आप को टारगेट दो 31 जनवरी 2023 का, जो मैंने टाइमलाइन में ऑलरेडी बताया था कि 31 जनवरी 2023 से पहले पहले 9 महीने आज से मेरे को GS खत्म करनी है दोनों पिलर्स, तो आपके पास काफी अच्छा एज होगा, राइट। अब आते हैं अपने pillar number 3 Current Affairs पे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ट्रेंड दिखा देता हूं UPSC का रीसेंट। UPSC का रीसेंट ट्रेंड और Prelims 2021 का ट्रेंड ये बताता है कि उसमें 100 में से 43 क्वेश्चंस जो थे वो Current Affairs बेस्ड थे और 57% क्वेश्चंस जो थे वो स्टैटिक और थ्योरी बेस्ड थे। इसमें भी जो Current Affairs के सवाल आए थे उसमें कई सारे सवाल थे जो लेस देन वन ईयर के थे और मोर देन वन ईयर के थे। मतलब मोर देन वन ईयर के भी काफी कंसिडरेबल नंबर ऑफ सवाल आए थे। मोर देन वन ईयर के भी काफी कंसिडरेबल नंबर ऑफ सवाल आए थे, काफी ज्यादा सवाल आए थे मोर देन वन ईयर के भी। मतलब कि जो पहले एक मिथ चलता था कि सिर्फ एक साल के Current Affairs सही है, सिर्फ एक साल के Current Affairs कर लो काफी है, यहां से हमारे को ग्राफ से दिखता है कि एक साल से ज्यादा के भी Current Affairs आ रहे हैं। आप में से जिन लोगों को डाउट है इन ग्राफ्स पे, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे strategy वाली प्लेलिस्ट में हर एक क्वेश्चन का एनालिसिस कर रखा है। आप प्लेलिस्ट में जाके प्रूफ के साथ देख सकते हो कि ये ग्राफ मैंने कैसे डिराइव करे हैं। पूरा का पूरा डेरिवेशन मैंने अपनी प्लेलिस्ट में डाल रखा है। strategy वाली प्लेलिस्ट है, आप उधर जाके Current Affairs का सेक्शन देख सकते हो। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे पूरा का पूरा एनालिसिस डाल रखा है, राइट। यहां से जो अपने को क्रक्स पकड़ना है वो ये क्रक्स पकड़ना है कि Current Affairs ऑलमोस्ट आधा पेपर Current Affairs से आता है, और उसमें भी आजकल ट्रेंड ये चल रहा है कि एक साल से कम के तो सवाल आते ही आते हैं, लेकिन एक साल से ज्यादा के भी Current Affairs आ रहे हैं। इस पूरे एनालिसिस को देखते हुए हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि हमारे को 18 महीने के Current Affairs करने हैं। मतलब कि हमारे को 2023 के लिए दिसंबर 2021 से लेकर फर्स्ट जून 2023 तक के Current Affairs करने हैं। तो जो आप हमेशा पूछते हो कि कितने टाइम के Current Affairs करने हैं, कितने टाइम के Current Affairs करने हैं, Current Affairs कहां से कहां तक करने हैं, दिसंबर 2021 से लेकर जून 2023 तक के आपको Current Affairs कवर करने हैं। ये टाइमलाइन आप नोट करेंगे। मतलब कि इसी ड्यूरेशन का अखबार भी पढ़ना है, इसी ड्यूरेशन का पीआईबी भी करना है और इसी ड्यूरेशन की योजना मैगजीन भी पढ़नी है। अलग से बार बार नहीं पूछेंगे कि अखबार कितने टाइम का पढ़ना है, पीआईबी कितने टाइम का पढ़ना है, योजना कितने टाइम की पढ़नी है। यूपीएससी के डेटा को अगर हम एनालाइज करते हैं तो हमारे को दिखता है कि दिसंबर 2021 से लेकर जून 2023 18 महीने के Current Affairs more than sufficient है प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। सवाल उठता है कि Current Affairs के सोर्सेस कौन कौन से होने चाहिए। मेरे हिसाब से, और प्लस जो यूपीएससी का अपना डेटा रहा है, अगर हम Current Affairs के क्वेश्चन देखते हैं तो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस निकलते हैं इंडियन एक्सप्रेस से। इस साल Prelims में 2021 में जो क्वेश्चंस आए 43 क्वेश्चंस, उसमें से 28 क्वेश्चन वर्बेटिम इंडियन एक्सप्रेस के थे। मतलब कि हमारे को यह समझ आता है कि इंडियन एक्सप्रेस जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स है Current Affairs का आज की तारीख में। अगर आप द हिंदू पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन अगर मेरे को हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस में से कोई एक अखबार चुनना हो तो मैं ऑब्वियसली इंडियन एक्सप्रेस ही चुनूंगा। इसके अलावा पीआईबी और योजना, ये तीन सोर्सेज आप 18 महीने के लिए कवर करोगे दिसंबर 2021 से लेकर जून 2023 तक। यहां पे कई सारे एस्पिरेंट जो हैं जो अभी नए नए तैयारी में आए हैं और उनको ज्यादा आइडिया नहीं है प्रिपरेशन का, तो उनके दिमाग में एक चीज Telegram चैनल्स डाल देते हैं कि अखबार वगैरह तो सब बेकार चीज है, कंपाइलेशन पढ़ लो सब कवर हो जाएगा, कंपाइलेशन बेस्ट होती है, सारे के सारे टॉपर कंपाइलेशन पढ़ते हैं। तो यहां पे बात यह है कि ये जो कंपाइलेशन आती है, मंथली कंपाइलेशन, ईयरली कंपाइलेशन, देखिए ये सिर्फ और सिर्फ फिलर का काम करते हैं। फिलर का काम मतलब कि कभी आप बीमार थे, कभी कोई जरूरी काम था और उस पर्टिकुलर दिन का आप अखबार नहीं पढ़ पाए, तो उस लूप होल को पूरा करने के लिए, उस गैप को पूरा करने के लिए आप कंपाइलेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अपने आलस, अपने लेजीनेस, अपने लैक ऑफ हार्डवर्क की वजह से आप ये मत बोलो कि मैं तो कंपाइलेशन कर लूंगा, पिछले साल के टॉपर ने बोला था। देखिए, अगर आपको अखबार नहीं पढ़ना तो वो आपका कॉल है, लेकिन अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि अगर मैं सिर्फ कंपाइलेशन पढ़ रहा हूं तो अखबार पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो अभी नहीं, अगले दो साल के अंदर अंदर आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि सिर्फ कंपाइलेशन से कुछ नहीं होना। अगर खुद से अखबार नहीं पढ़ रहे तो सिलेक्शन नहीं होगा। पिछले साल के टॉपर बहुत से ऐसे इंटरव्यूज आते हैं कि जो बोलते हैं कि हमने तो सिर्फ कंपाइलेशन पढ़ा था। तो देखिए, वो लोग वो होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि ये ट्रेंड जो है सौ के सौ परसेंट लोगों पे अप्लाई होगा, कुछ एक्सेप्शनली ब्रिलियंट लोग होते हैं। मैं एवरेज लोगों की बात कर रहा हूं जो मेजॉरिटी जनता होती है, और एवरेज लोग बिना अखबार पढ़े एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते, ये एक सत्य है। Even most of the toppers का अगर आप इंटरव्यू देखते हो, सिर्फ एक टॉपर की बात पे मत जाओ, क्योंकि हर किसी का माइंडसेट और हर किसी का आईक्यू लेवल अलग होता है। अगर आप ब्रॉड लेवल देखो, ब्रॉड सैंपल साइज देखो, ज्यादा नंबर ऑफ टॉपर देखो, तो मेजॉरिटी ऑफ देम आपको बोलेंगे, ninety percent of the topper बोलेंगे कि हम अखबार पढ़ते थे। दो चार टॉपर हमेशा होंगे जो शायद जिनका एक्सेप्शनली शार्प माइंड है और जिन्होंने ना पढ़ा हो, that is possible. लेकिन हम यहाँ पे एक एवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं, तो आपको अब ये खुद सोचना है कि आप एवरेज हो या एक्सेप्शनली स्मार्ट हो, राइट। कहने का मतलब यह है कि सिर्फ और सिर्फ कंपाइलेशन पर रिलाई करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। अखबार पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, अखबार को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। कंपाइलेशन का यूज सिर्फ इतना है कि कभी आपका अखबार स्किप हो गया तो उस दिन की कंपाइलेशन आपने देख ली कि हाँ मेरी न्यूज तो नहीं कोई स्किप हो गई, अदरवाइज अखबार का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो सवाल पूछा जाता है, सर अखबार से नोट्स बनाने हैं क्या? क्यों नहीं बनाने? आपने पिछले साल क्या पढ़ा था अखबार में, आपको एग्जाम में कैसे याद रहेगा? जब तक अपने खुद के शॉर्ट नोट्स नहीं बनाओगे कुछ याद नहीं रहने वाला। तो अखबार के नोट्स बनाना बहुत जरूरी है। बिना नोट्स बनाए it's like कि ठीक है आपने ऐसी मैगजीन वगैरह पढ़ ली, कुछ ऐसे S T C T Times of India, Delhi Times पढ़ लिया एंटरटेनमेंट के लिए, और अपने मन को तसल्ली दे ली कि हम तो अखबार रोज पढ़ रहे हैं। जब तक नोट्स बनाओगे नहीं, रिवाइज करोगे नहीं, डॉट्स कनेक्ट करोगे नहीं, तब तक UPSC का एनालिसिस नहीं होगा, Prelims Mains में आंसर नहीं कर पाओगे। कहने का मतलब है अगर अखबार पढ़ रहे हो, पीआईबी पढ़ रहे हो, योजना पढ़ रहे हो, उसके शॉर्ट में नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, और वो भी टॉपिक वाइज, डेट वाइज नहीं कि आज जो है बाईस अप्रैल है तो आज मैं नोट्स बना लेता हूँ बाईस अप्रैल के, तेईस अप्रैल के, तेईस अप्रैल को, नहीं, टॉपिक वाइज नोट्स बनाने। ये पॉलिटी के नोट्स हैं, ये इकोनॉमी के नोट्स हैं, ये आईआर के नोट्स हैं, ये सिक्योरिटी के नोट्स हैं। कहने का मतलब है अलग अलग कॉपी मेंटेन करो हर सब्जेक्ट की, और उसमें जिस दिन जो न्यूज आ रही है उसको वहां पे नोट्स बनाओ। कहने का मतलब Current Affairs अठारह महीने के खुद से नोट्स बनाने हैं, अखबार पढ़ना है, कंपाइलेशन को एज अ सप्लीमेंट यूज करना है कि ठीक है। कहने का मतलब यह है कि अगर जिम जा रहे हो और प्रोटीन खा रहे हो तो प्रोटीन खाने का मतलब ये नहीं है कि खाना खाना छोड़ दोगे। अखबार जो है वो खाना है और प्रोटीन जो है वो कंपाइलेशन है कि ठीक है मन हुआ तो कंपाइलेशन पढ़ ली, लेकिन खाना तो हम नहीं छोड़ सकते, तीन टाइम प्रोटीन वैसे भी नहीं खा सकते, राइट। तो Current Affairs की यहाँ पे ये अप्रोच रहेगी। इसके अलावा इंडिया ईयर बुक, इस बुक की कोई बहुत ज्यादा यूटिलिटी नहीं है, ये सात सौ आठ सौ पेजों की बल्कि सी बुक आती है और अब इसकी यूटिलिटी ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है। पिछले साल Prelims में और उससे पहले वाले Prelims में दो हज़ार बीस और इक्कीस में एक भी सवाल इंडिया ईयर बुक से नहीं था, तो इस बुक को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो सौ सौ पेजों की इसकी समरी निकाल देते हैं, कोई जरूरत नहीं है इंडिया ईयर बुक पढ़ने की। अगले साल दो हज़ार तेईस में जब इंडिया ईयर बुक आएगी, मैं इंडेक्स में से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स और इंपॉर्टेंट पेज नंबर की एक वीडियो बना दूंगा, उसे देख लेना बस। इसके अलावा बजट इकोनॉमिक सर्वे, देखो, अभी अपनी इकोनॉमी स्ट्रांग करो, इकोनॉमी के बेसिक स्ट्रांग करो। बजट इकोनॉमिक सर्वे जब अगले साल आएगा तब देख लेना। अभी सिर्फ कोर इकोनॉमी पे फोकस करो। अगले साल फर्स्ट ऑफ फरवरी 2023 को जो बजट इकोनॉमिक सर्वे आएगा वो तब के तब कवर करना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अभी इकोनॉमी छोड़ के बैठ जाओ। सबसे पहले पॉलिटी और इकोनॉमी कवर करो, क्योंकि अखबार मैक्सिमम उन्हीं दोनों सब्जेक्ट से कवर होगा। राइट, अब सवाल उठता है Test Series का। सर Test Series बता दो बेस्ट कौन सी है, सबसे बढ़िया Test Series कौन सी है। Test Series में स्कोर नहीं आ रहा। यहां पे आपको यह समझना है कि Test Series का पर्पस क्या होता है। Test Series का पर्पस होता है Revision करना, कि मतलब हमारे को Revision करनी है, हमारे को देखना है कि हमने जो पढ़ा है वो हमारे को याद है या नहीं है। ये पर्पस होता है Test Series का। लेकिन एस्पिरेंट Test Series को गलत तरीके से ले लेता है। एस्पिरेंट क्या सोचता है कि Test Series में स्कोर नहीं आ रहा तो मेरा यूपीएससी में कुछ नहीं होगा। क्यों? ऐसा कहां लिखा है कि Test Series का स्कोर जो है वो बेंचमार्क है यूपीएससी का? यूपीएससी आसान सवाल भी पूछता है, मीडियम सवाल भी पूछता है, मुश्किल सवाल भी पूछता है। किसी भी साल का पेपर उठा लो, यूपीएससी 25% से ज्यादा मुश्किल सवाल नहीं पूछता। 40 से 50% सवाल जो होते हैं वो सीधा एनसीईआरटी और न्यूज़पेपर से आते हैं। और ये मैं हवा में बात नहीं कर रहा, मेरे स्ट्रैटेजी वाले प्लेलिस्ट में आप जाओ यूट्यूब चैनल पे, पूरा प्रूफ कर रखा है विद डेटा। Test Series का ऑब्जेक्टिव होता है मुश्किल क्वेश्चन। फर्क समझो, यूपीएससी का पेपर कभी भी ये नहीं कहता कि मैं सिर्फ मुश्किल क्वेश्चंस बनाऊंगा। यूपीएससी में बहुत आसान सवाल भी आते हैं कि राइट टू मैरिज कौन से आर्टिकल में दिया हुआ, आर्टिकल 21 में, सबको पता है, जो तैयारी कर रहा है उसको पता होगा ये। कई बार ऐसा सवाल भी आया है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो है कौन से ईयर में शुरू हुई थी, राइट टू लाइफ कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है। इस टाइप के सवाल भी आते हैं। ईजी सवाल जो ओरल सवाल हैं, 10 सेकंड में ओएमआर फिल कर सकते हो। यूपीएससी आसान भी पूछता है, मीडियम भी पूछता है, मुश्किल भी पूछता है। लेकिन Test Series के साथ एक प्रॉब्लम यह है कि जो Test Series बनाने वाले होते हैं वो ये सोचते हैं कि क्वेश्चन हार्ड से हार्ड बनाया जाए तो ही वो अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन अच्छा तब होता है जब वो एग्जाम की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करे, जब एक बैलेंस पेपर बने कि उसमें आसान सवाल भी हैं, मुश्किल सवाल भी हैं और मीडियम सवाल भी हैं। आजकल Test Series का एक फोबिया क्रिएट करने वाला ट्रेंड चलता है कि हमारे को सारे क्वेश्चन मुश्किल डालने हैं, और एस्पिरेंट आ जाता है मेंटल प्रेशर में कि हमारे से तो सवाल सॉल्व ही नहीं हो रहा, क्या हमने तैयारी नहीं करी? करी है तैयारी आपने, ऐसा कुछ नहीं है कि आपने तैयारी नहीं करी। But test series is not replica of UPSC paper. Test series जो है वो यूपीएससी पेपर नहीं है। तो ये जो एस्पिरेंट पूरे साल परेशान रहता है कि Test Series में मेरा स्कोर नहीं आ रहा, एक्चुअल में Test Series के स्कोर का कोई महत्व है ही नहीं। Test Series सेट कौन कर रहा है? कंटेंट राइटर सेट कर रहे हैं। जो कंटेंट टीम्स होती हैं वो Test Series सेट कर रही हैं, they are not UPSC. तो पहली बात तो ये समझो कि Test Series में स्कोर आए ना आए फर्क नहीं पड़ता, अपनी गलती पता चलनी चाहिए। दूसरी बात, जो नए एस्पिरेंट्स होते हैं जिनका पहला अटेम्प्ट होता है वो एक बहुत बड़ी गलती करते हैं कि सर मैं तो दस हज़ार क्वेश्चन कर लेता हूँ, पाँच हज़ार क्वेश्चन कर लेता हूँ, यूपीएससी के बाहर से तो सवाल बना नहीं पाएगा, मैं आज का एस्पिरेंट पचास साल पुराने यूपीएससी से ज़्यादा स्मार्ट हूँ, तो एक काम करता हूँ मैं दस हज़ार क्वेश्चन कर लेता हूँ क्वेश्चन बैंक में से, यूपीएससी के बाहर तो बना नहीं पाएगा।
जब वह एग्जाम हॉल में जाता है उसे समझ आता है कि 100 में से एक भी क्वेश्चन उन 10,000 क्वेश्चंस में से नहीं था। कहने का मतलब है कि पूरे साल तैयारी ना करो और फरवरी के महीने में 10,000 क्वेश्चन लगाने बैठ जाओ, ऐसा कोई स्टंट ट्राई भी मत करना, वरना 2024 की स्ट्रैटेजी वीडियो देखनी पड़ेगी मेरे ही चैनल पे। ऐसा कुछ मत ट्राई करना। पहली बात। सवाल उठता है Test Series अटेम्प्ट कैसे करनी है। अभी Test Series के बारे में सोचना भी नहीं है, अभी हम 2022 में हैं, 2023 के स्ट्रैटेजी की बात कर रहे हैं। मार्च के आखिरी हफ्ते में Test Series शुरू करना और Test Series की एक अप्रोच अलग बनाओ। पूरा टेस्ट एक बार में अटेम्प्ट मत करो, उसमें आपके 4 से 5 घंटे जाएंगे। क्यों? 2 घंटे टेस्ट दोगे, 1 घंटा थकान, उसके बाद 2 से 2.5 घंटा पेपर को एनालाइज करोगे कहाँ गलती हुई है, 4 से 5 घंटे गए। एक दिन में 10 घंटे तो पढ़ना ही होता है, उसमें से 5 घंटे आपने टेस्ट में निकाल दिए। मल्टीप्लाई कर दो 40 दिन से, अगर आप 40 से 50 दिन भी एक्सरसाइज कर रहे हो, 200 से 250 घंटे आप वेस्ट कर रहे हो उसमें। कहने का मतलब है Test Series को एक अलग अप्रोच से पकड़ो। मार्च के आखिरी हफ्ते में शुरू करो, रोज के सिर्फ 20 क्वेश्चन करो आखिरी स्लॉट में दिन के, जब थक चुके हो, पढ़ाई हो चुकी है, पूरा दिन की Revision हो चुकी है, Optional Current Affairs, CSAT सब हो चुका है, उसके बाद आखिरी स्लॉट पकड़ो दिन का सोने से पहले का, और उसमें 20 क्वेश्चन लगाओ। जो नहीं समझ आ रहे हाथ का तो उसका सोल्यूशन देखते रहो। सर हमें एग्जाम में बैठने की प्रैक्टिस भी तो होनी चाहिए, 2 घंटे एग्जाम हॉल में बैठना है, 2 घंटे से पहले कभी एग्जाम में बैठे नहीं हो क्या? स्कूल एग्जाम में तो 3 घंटे बैठते थे, तो यहाँ पे 2 घंटे में ओएमआर को काला करना है और क्या करना है इसमें। तो ये मेरे को ये नहीं समझ आता कि 2 घंटे एग्जाम हॉल वाली फील चाहिए इसलिए हम टेस्ट देंगे। ये कौन सी फील है कि हमारे को 2 घंटे एग्जाम में बैठने की जो प्रैक्टिस करनी है, ये कौन सी प्रैक्टिस है? बचपन से फर्स्ट क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक और उसके बाद ग्रेजुएशन में 15 साल एग्जाम दिए, साल में 10-10 बार एग्जाम दिए, 3-3 घंटे के एग्जाम दिए, वो प्रैक्टिस कम नहीं थी क्या जो अभी यहाँ पे क्रूशियल टाइम वेस्ट कर रहे हो 2-2 घंटे बैठ के? कोई पॉइंट नहीं है उसका। कभी 1-2 टेस्ट दे लिए फुल लेंथ के समझ आता है कि ठीक है चलो मोमेंटम बना रहेगा, 3-4 टेस्ट दे लिए एट मैक्स काफी है, लेकिन 10 टेस्ट 20 टेस्ट 50 टेस्ट देना ऐसे बैठ के समझदारी नहीं है, उसमें आपका टाइम ज्यादा वेस्ट होगा। आप खुद मैथमेटिक्स कर सकते हो इतनी। मार्च के आखिरी हफ्ते में Test Series शुरू करो, 20 से 25 क्वेश्चन पर डे करो, एनालाइज करो आखिरी में और देखो कहां प्रॉब्लम है। तो इस तरीके से अपना Prelims Test Series का पूरा का पूरा जो है strategy रहेगा। इसके अलावा Mains Answer Writing की बात करते हैं, अपना पांचवा पिलर। यूजुअली एस्पिरेंट जब नया होता है उसके डे वन से एक नया डाउट आता है कि सर Answer Writing कैसे करनी है। सबसे पहले आपको ये समझना है कि Answer Writing एग्जैक्टली होती क्या है, UPSC Answer Writing करवा क्यों रहा है, UPSC मेंस का पेपर करवा क्यों रहा है। Mains Answer Writing का major objective, mains answer writing का मेजर पर्पस होता है सर एस्पिरेंट की डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग समझना कि एक जो एस्पिरेंट है उसको कहां तक समझ है, वो कितना गहरा सोच सकता है, हमारे को सिर्फ वो पकड़ना है। आज आपने तैयारी शुरू करी है, पॉलिटी का पी नहीं पड़ा, प्रियम्बल अभी पूरा याद नहीं हुआ और पहले दिन से Answer Writing प्रैक्टिस में लग गए, क्या अंडरस्टैंड करोगे? डेप्थ कहां से आएगी, डॉट्स कैसे कनेक्ट करोगे, Current Affairs कहां से लिखोगे, कुछ आता ही नहीं है अभी, तो तैयारी अभी शुरू करी है।
आप Answer Writing तब तक नहीं करेंगे जब तक आपका 75% सब्जेक्ट पूरा नहीं हो जाता। फॉर एग्जाम्पल मॉडर्न हिस्ट्री अगर आप पढ़ रहे हो, जब तक 75% मॉडर्न हिस्ट्री पूरा नहीं हो जाता तब तक Answer Writing शुरू नहीं करोगे, क्योंकि यूपीएससी आजकल कनेक्टेड क्वेश्चंस पूछता है। यूपीएससी ये नहीं कहेगा write a short note on non cooperation movement, ये स्कूल का एग्जाम नहीं है। यूपीएससी ऐसा पूछेगा कि 20वीं सदी में या 19वीं सदी में जितने भी मूवमेंट थे उनमें क्या सिमिलैरिटी थी, क्या डिफरेंसेस थे। या फिर सपोज करो एक रैंडम एग्जांपल ले रहा हूं मैं कि जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट थे, जो एग्रेरियन मूवमेंट थे और जो लेबर मूवमेंट थे, उनमें क्या डिफरेंसेस थे हाईलाइट करो और अंग्रेजों ने उसको किस तरीके से क्रश करा। कैसे लिखोगे आंसर पहले दिन पे? लिख ही नहीं सकते, कुछ भी कर लीजिए। कहने का मतलब है जब तक 75% सब्जेक्ट पूरा नहीं हो रहा था अपना पेन उठाने की जरूरत नहीं है। डिलीजेंट नोट्स बनाओ, अच्छे से नोट्स बनाओ, रिवाइज करो। 75% टॉपिक जब पूरा हो जाए, सब्जेक्ट जब पूरा हो जाए, उसके बाद जितनी Answer Writing करनी है करो। Answer Writing में भी एक ट्रेंड होता है, उसमें ट्रेंड ये है कि सबसे पहले Answer Writing जब कर रहे हो तो पहले 25 साल के क्वेश्चन उठा लो, पीवाईक्यूज। उस साल के जो Current Affairs वाले सवाल थे वो छोड़ दो। फॉर एग्जाम्पल आपने 2000 का एक सवाल उठाया, 2001 का सवाल उठाया, उसमें अगर 2001 के Current Affairs का सवाल है उसे छोड़ दो, वो अपने काम का नहीं है। लेकिन पहले सबसे पहले पीवाईक्यू सॉल्व करो और उसके बाद मेंस की Test Series ज्वाइन करो। कब? Prelims के बाद। मेंस की Test Series उससे पहले करनी है तो कर सकते हो अगर सिलेबस टाइम पे पूरा हो रहा है तो, अदरवाइज Prelims के बाद आप मेंस Test Series करो, that would be more than sufficient. अपना छठा पिलर CSAT, पेपर उठा के देख लीजिए, मेरे को कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, तो पेपर उठा के देख लीजिए, आपको खुद समझ आएगा यूपीएससी हर साल CSAT का लेवल बढ़ा रहा है। जो क्वेश्चन पहले ओरली सॉल्व हो जाते थे 2014, 15, 16 में, अब ऐसा है कि उनमें आप लगे भी रहो तो भी सॉल्व नहीं होते। यूपीएससी लेवल बढ़ा रहा है। CSAT को अगर आपने हल्के में लिया तो सिलेक्शन के चांस मुश्किल हैं। ऐसे मेरी ही क्लास के कितने एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने CSAT की तैयारी शुरू में करी नहीं, GS में 110 नंबर आ गए लेकिन CSAT क्लियर नहीं हो पाया, जो सिलेक्शन हाथ में था वो छोड़ दिया। कहने का मतलब है अभी आपके पास 400 से ज्यादा दिन है, एकदम अगर डिलीजेंट तैयारी करनी है, कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करनी है, CSAT को हल्के में मत लेना। बहुत से एस्पिरेंट्स का यहाँ पे एक एटीट्यूड होता है कि मैं तो मैथ्स बैकग्राउंड से हूँ, मैं तो मैथ्स में मास्टर्स करा हुआ है, मैं तो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हूँ। मैं कह रहा हूँ आप आईआईटी से भी इंजीनियरिंग करे हुए हो तो भी CSAT की मैथ्स जो होती है वो इंजीनियरिंग से अलग होती है। इंजीनियरिंग में बीएससी वगैरह में क्या पढ़ाते हैं, coordinate geometry, vector, discrete maths etcetera, calculus वगैरह CSAT में आते ही नहीं है। CSAT is all about tricks, techniques and shortcuts, right. तो ये वाली जो मैथ्स है ये आपको नहीं मिलेगी, आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। कहने का मतलब है अभी से शुरू कर दो, कोई प्रेशर नहीं आएगा। ये मत सोचना कि मैं तो मार्च के महीने में 20 दिन CSAT प्रैक्टिस करूंगा और यूं मेरा CSAT निकल जाएगा, नहीं, नहीं निकलेगा। अभी से तैयारी शुरू करो। टाइम टेबल में इसको कैसे इनकॉर्पोरेट करना है मैं बताऊंगा। इसके अलावा सवाल उठता है Revision का। अभी क्योंकि हमारे पास 400 से ज्यादा दिन है, तो आप रोज का 30 से 45 मिनट Revision को दे सकते हो, इससे ज्यादा भी Revision को देने की जरूरत नहीं है। 30 से 45 minutes are more than sufficient for revision. 30 से 45 मिनट्स दो, मोर देन सफिशिएंट है। सवाल उठता है कि कौन सा सब्जेक्ट हमारे को रिवाइज करना है। अभी जो आप पढ़ रहे हो उसे रिवाइज नहीं करना। सपोज करो आपने अभी आप इकोनॉमी पढ़ रहे हो, पिछले महीने आपने पॉलिटी खत्म कर ली थी, तो अब इकोनॉमी तो पढ़ते रहो लेकिन Revision शुरू करो पॉलिटी का। मतलब कि जो आप आज पढ़ रहे हो उसे रिवाइज नहीं करना, जो पिछले महीने पढ़ चुके उसे रिवाइज करो। इससे क्या होगा, जो आपने पिछले महीने रिवाइज करा था, जो पढ़ा था, अगर अभी उसे रिवाइज कर लोगे तो फिर वो भी याद रहेगा और जो आज पढ़ रहे हो वो भी याद रहेगा। कहने का मतलब है Revision हमेशा पुराने टॉपिक की करनी चाहिए। बहुत से एस्पिरेंट यहाँ पे क्या गलती करते हैं, जो आज सुबह पढ़ा उसी को शाम को रिवाइज कर लेंगे, उसका फायदा क्या, वो तो याद ही था वैसे भी। अपने आप को आप ये झूठी तसल्ली दे रहे हो कि मैं तो Revision कर रहा हूँ। Revision होती है उस चीज की जो आप भूलने वाले हो। क्या भूलने वाले हो? जो पिछले महीने, दो महीने पहले, तीन महीने पहले पढ़ा था। Revision हमेशा पुराने कंटेंट की होती है। जो आज सुबह पढ़ा उसी को शाम को लेकर दोबारा मत बैठ जाओ, उसे Revision नहीं बोलते, राइट। कहने का मतलब यह है कि Revision रोज करनी है, मतलब चाहे खाना मत खाना लेकिन Revision मत छोड़ना। Revision खाने से ज्यादा जरूरी है UPSC एस्पिरेंट के लिए, Revision बहुत जरूरी है। और जब भी रिवाइज करोगे, सर मैं तो पहले Prelims की Revision कर लेता हूं क्योंकि पहले तो Prelims ही होगा, अगर वो क्लियर होगा तो मेंस की Revision करूंगा। ऐसा है, जब Revision करोगे तो प्री और मेंस दोनों की साथ में Revision करोगे, कॉम्प्रिहेंसिव Revision करोगे। मतलब कि जब कोई टॉपिक रिवाइज कर रहे हो, अगर फिजियोग्राफी पढ़ रहे हो, साइक्लोन पढ़ रहे हो, तो साइक्लोन के Prelims बेस्ड फैक्ट्स भी देखोगे और मेंस बेस्ड एनालिसिस भी देखोगे। अगर फॉर एग्जांपल आईआर पढ़ रहे हो तो उसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के Prelims बेस्ड फैक्ट्स भी देखोगे और मेंस बेस्ड आंसर्स भी रिवाइज करोगे। मतलब कि जो Revision होगी वो प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से होगी, राइट। तो जितनी भी आपको Revision करनी है वो कॉम्प्रिहेंसिव प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से करनी है। अब आ जाते हैं डेली टाइम टेबल पे। देखिए, आप अपने पूरे दिन को चार हिस्सों में डिवाइड करेंगे। स्लॉट वन तीन घंटे का, और इसमें आप करोगे Optional या GS. इसी तीन घंटे में आपकी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की लाइव क्लास इंक्लूडेड है। मतलब कि फॉर एग्जांपल आप पॉलिटी कर रहे हो, सपोज करो आपने मेरा बैच देखा पॉलिटी का दो घंटे का, तो इन तीन घंटे में से दो घंटे आपने लगा दिए मेरी क्लास में, उसके बाद एक घंटा सेल्फ स्टडी में लगाओ, हो गए तीन घंटे, सब्जेक्ट को यहीं छोड़ दो, अगले सब्जेक्ट पे आ जाओ। स्लॉट टू तीन घंटे का GS का, स्लॉट वन तीन घंटे का या तो Optional का, और अगर Optional खत्म हो गया तो GS पे आ जाओ, और स्लॉट टू GS का। एक टाइम पे दो से ज्यादा सब्जेक्ट नहीं चलाने, या तो एक Optional एक GS या दोनों GS. एक टाइम पे दो से ज्यादा सब्जेक्ट नहीं चलाने, वरना एफिशिएंसी नहीं आ पाएगी। मैंने बहुत से ऐसे एस्पिरेंट देखे हैं जो कहते हैं कि सर हम आधा आधा घंटा ना पांच सब्जेक्ट पढ़ते हैं। चार से पांच सब्जेक्ट पढ़ने का कोई पॉइंट नहीं है, आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। बेटर है अपना दो सब्जेक्ट एट अ टाइम उठाओ और उनको फटाफट फटाफट कवर करते चलो, क्योंकि एक सब्जेक्ट को जितना ज्यादा खींचोगे उसमें उतनी बोरियत आती रहेगी, मोमेंटम ब्रेक होता रहेगा। तो हमेशा ऑब्जेक्टिव ये रहना चाहिए कि जो सब्जेक्ट शुरू करा है उसको खत्म करके ही आप दूसरे सब्जेक्ट पे जाएं, राइट।
तो दो subject at a time are more than sufficient. Slot number तीन, Current Affairs का चार घंटे का स्लॉट बनेगा। चार घंटे Current Affairs में, हाँ Current Affairs 50 से 60 परसेंट वेटेज रखता है यूपीएससी में। प्री में भी यूज होता है, मेंस में भी यूज होता है, एसए में भी यूज होता है, इंटरव्यू में भी यूज होता है। Current Affairs के बिना यूपीएससी का कोई स्टेज आप क्लियर नहीं कर सकते। मेरे को नहीं पता वो कौन लोग हैं जो 20 मिनट में अखबार पढ़ लेते हैं, मैं तो नहीं पढ़ पाता, और मेरे को पूरा यकीन है कि आप भी कॉम्प्रिहेंसिवली 20 मिनट में अखबार नहीं पढ़ सकते। Current Affairs को चार घंटे देना जरूरी है, इसमें योजना, पीआईबी और अखबार, साथ में नोट मेकिंग इन्वॉल्व है। तो चार घंटे Current Affairs को दोगे और आखिरी का एक घंटा इसमें थर्टी मिनट CSAT को दोगे और थर्टी मिनट Revision को दोगे। ये स्लॉट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्लॉट है। एस्पिरेंट सबसे ज्यादा हल्के में इसी स्लॉट को लेता है और आखिरी में पछताता है। आपके पास अभी टाइम है, आपको पछताने की जरूरत ना पड़े। ये लास्ट वाला स्लॉट सबसे इंपॉर्टेंट स्लॉट है, राइट। यहां पे मेरी तरफ से कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले एक strategy बनाओ आज और पूरे साल उसको फॉलो करना। मैंने पिछले कुछ सालों में इतने एस्पिरेंट देखे हैं जो हर महीने ईमेल करेंगे मेरे को कि सर नई strategy बनाने में हेल्प कर दो। हर महीने नई strategy बनाओगे तो इंप्लीमेंट कब करोगे? strategy बनाने से ज्यादा जरूरी है strategy को इंप्लीमेंट करना। दो महीने में एक बार अपनी strategy रिव्यू कर लो कि हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे, लेकिन एक बार जो strategy बना ली उसको पूरे साल फॉलो करो। यूजुअली एस्पिरेंट के साथ क्या होता है, Telegram ग्रुप ज्वाइन कर रखे हैं क्योंकि सब में जोश चढ़ा हुआ है आजकल ग्रुप स्टडी का कि hello friends anyone up for group study, सौ सौ लोगों के ग्रुप बना दिए। दूसरे की बात सुनेंगे, अपने ऊपर सेल्फ डाउट होगा, दूसरे के हिसाब से चलने लगेंगे। कहने का मतलब ये, पहली बात तो जितने भी फालतू के Telegram चैनल ज्वाइन कर रखे हैं उन सबको छोड़ दो, ग्रुप स्टडी वगैरह में वहां पे कुछ नहीं रखा। जिनको अभी खुद तैयारी जिन्होंने शुरू करी है वो आपको कैसे गाइड करेंगे। कहने का मतलब है Telegram चैनल वगैरह में ज्यादा अपने आप को इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है और यहां पे जो बातें होती हैं उनसे डिस्ट्रैक्ट होने की जरूरत नहीं है। जो अपनी strategy फॉलो कर रहे हो फॉलो करते रहो। Telegram चैनल में क्या होता है, आप फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री की स्पेक्ट्रम पढ़ रहे हो, किसी दूसरे ने कोई ओरिएंट ब्लैक स्वान की बुक भेज दी, किसी तीसरे ने अल्बशम भेज दी, चौथे ने बिपिन चंद्रा भेज दी, पांचवें ने कोई अलग ही किताब भेज दी। अब आप क्या करोगे, अपने लैपटॉप में उसका कलेक्शन शुरू कर दोगे और उन्हें पढ़ना शुरू कर दोगे। कोई पॉइंट नहीं है, हिस्ट्री में पीएचडी नहीं करनी, पॉलिटी में पीएचडी नहीं करनी, GS के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उतना करना है। तो सबसे पहले जितने भी ये बोगस Telegram चैनल चल रहे हैं इनसे दूर रहो। एक साल की strategy बनाओ और उसको डिलीजेंटली फॉलो करो। हर दस दिन में एक दिन का ब्रेक जरूरी है। जोश जोश में ऐसा मत करना कि एक महीना बिना ब्रेक के पढ़ लिया और अगले दो महीने बीमार पड़ गए। ब्रेक बहुत जरूरी है, रिक्रिएशन बहुत जरूरी है। मूवीज देखो, सोशल मीडिया करो, बाहर घूमने फिरने जाओ, लेकिन दस दिन में एक बार। यूजुअली एस्पिरेंट क्या करता है, सर हम तो सोशल मीडिया पे है नहीं, और उसके बाद चार फेक आईडी बना के एक जीमेल की, फेसबुक की, स्नैपचैट की, इंस्टा की फेक आईडी से ऑनलाइन रहेगा। तो भाई उसमें फायदा ही क्या हो रहा है, जब आपने ऑनलाइन रहना ही है तो फिर अपनी आईडी से रहो ना। फेक आईडी बना के भी आप ऑनलाइन तो हो ही, अपने मन को झूठी तसल्ली देना क्यों है। कहने का मतलब ये है, सोशल मीडिया वगैरह करना है करो, लिमिट में करो, रोज का पंद्रह बीस मिनट कर लिया काफी है। कहने का मतलब यह है दस दिन में एक दिन का ब्रेक इंपॉर्टेंट है। उस एक दिन में कोई पढ़ाई के बारे में नहीं सोचना, घूमने फिरने जाओ, मूवी देखो, बाहर दोस्तों के साथ जाओ, रिश्तेदारों के साथ जाओ, लेकिन उस एक दिन में कुछ पढ़ाई की बात नहीं करनी, राइट। ब्रेक्स इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आपको बुक लिस्ट देखनी है, मेरे यूट्यूब चैनल पे strategy playlist है, उसमें चले जाओ, वहां पे मैंने लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसमें मैंने सारी की सारी बुक लिस्ट एक्सप्लेन कर रखी है विद डेटा। पूरा का पूरा CSAT और इंडियन इकोनॉमी कवर कर रहा हूं फ्री में, सेम क्वालिटी मिलेगी अनअकैडमी प्लस वाली, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। साथ के साथ कोई भी डाउट हो ईमेल कर दो इस वाले ईमेल आईडी पे, Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, ज्वाइन कर लो। अनअकैडमी सब्सक्राइब करने के लिए use the referral code Mudit Gupta. Let's crack it.